नमस्कार दोस्तों, आप सभी का अपने इस चैनल पर मैं बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। दोस्तों, आप देख सकते हैं कि मेरे पास फ्री डिश वाले कुछ सेटअप बॉक्स हैं, जैसे कि ट्रिपल एट, पगारिया fifty fifty, eight zero eight zero, solid. यह dd फ्री डिश के mpeg4 setupbox हैं। इस पर एक फाल्ट देखने को मिला करता है पावर डेड का। जब आप इस पर 12 वोल्ट एडाप्टर से सप्लाई देते हैं तो आपका जो 12 वोल्ट सप्लाई है तो वह ड्रॉप हो जाता है, मतलब कि shorting के कारण आपको ऐसा फाल्ट अगर देखने को मिलता है तो दोस्तों आप किस प्रकार से पता करेंगे कि फाल्ट कहाँ है। इस सेटअप बॉक्स को, इसके कार्ड को ऑन होने के लिए 5 वोल्ट जो सप्लाई है तो ज़रूरी है, और जो 12 वोल्ट सप्लाई है तो दोस्तों वह है आपका सिग्नल के लिए। जब आपका 12 वोल्ट सप्लाई सिग्नल के लिए जाता है तब आपका जाकर सिग्नल जो है तो रिसीव होता है। अगर दोस्तों आप पता करना चाहते हैं कि जो shorting का फाल्ट है 5 वोल्ट सप्लाई में है या कि फिर 12 वोल्ट सप्लाई में है, तो दोस्तों आप किस प्रकार से पता करेंगे। तो दोस्तों आज की इस वीडियो पर मैं आपको एक बहुत ही आसान सिंपल सा तरीका बताने वाला हूं। तो आप देख सकते हैं कि मेरे पास यह 5 वोल्ट का एक अडाप्टर है, 5 वोल्ट 2 एम्पियर का। आप 5 वोल्ट 1.5 एम्पियर का अडाप्टर भी यूज कर सकते हैं। और आप देख सकते हैं कि मैंने एक ख़राब कार्ड रीडर का ये यूएसबी सॉकेट जो है तो निकाला हुआ है, और इस पर आप देख सकते हैं कि इस तरीके से आपको फ्रंट में इसे अगर आप इस प्रकार से रखते हैं तो आपका यह जो इधर से राइट साइड वाला यह पिन है यह वीसीसी का है, इस पर 5 वोल्ट सप्लाई हमें सोल्डिंग करना है। और यह दोस्तों इसका ग्राउंड वाला पिन है और बीच वाले दोनों पिन इसके डाटा वाले हैं जिसका हम उपयोग नहीं करेंगे। इस प्रकार से आपको इस पर कनेक्शन कर लेना है इस 5 वोल्ट एडाप्टर का। और अब दोस्तों मैं इसे ऑन करूंगा और अब जैसे कि मान लीजिए बॉक्स पर जो फॉल्ट है, पावर डेड का फॉल्ट है, अगर दोस्तों इस 5 वोल्ट के सप्लाई से अगर यह चालू हो जाता है, इसका मतलब कि आपका जो खराबी है तो 12 वोल्ट सप्लाई में है। दोस्तों मैं आपको इसे इस 5 वोल्ट के अडाप्टर से इसे चालू करके दिखाता हूं। तो आप देख सकते हैं यह सेटअप बॉक्स चालू हो चुका है। इसी प्रकार से आप किसी भी mpeg4 setupbox को चेक कर सकते हैं। अब मैं आपको इसे भी चेक करके दिखाता हूं।
तो आप देख सकते हैं कि यह सेटअप बॉक्स भी चालू हो चुका है। मतलब कि दोस्तों अगर फाइव वोल्ट सप्लाई सही है तो आपका सेटअप बॉक्स ऑन हो जाएगा। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि यह सेटअप बॉक्स भी ऑन हो गया है। इस प्रकार से आप किसी भी MPEG-4 setupbox को चेक कर सकते हैं कि शॉर्टिंग फाइव वोल्ट में है या कि फिर बारह वोल्ट सप्लाई में है। तो आप देख सकते हैं यह सॉलिड का सेटअप बॉक्स भी चालू हो चुका है। इस प्रकार से दोस्तों अगर आपके सेटअप बॉक्स पर शॉर्टिंग का फॉल्ट आता है तो आप पता कर सकते हैं कि शॉर्टिंग फाइव वोल्ट सप्लाई में या फिर बारह वोल्ट सप्लाई में है। अगर दोस्तों यह जानकारी आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को एक लाइक करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर। नमस्कार।